नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Study with Smartness के साथ। आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे, आपका परिवार बहुत ही अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने जीन पियाजे, हाँ फ्रेंड्स, जीन जीन पियाजे की संपूर्ण व्याख्या, हाँ फ्रेंड, एक ही पॉइंट छूटने नहीं पाएगा। और दोस्तों, अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो समझ लीजिए आपको कभी आपको कभी जीन पियाजे पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और आज के बाद प्रश्न गलत करने के कोई भी चांस नहीं होंगे, ये मेरा वादा है फ्रेंड्स। जीन पियाजे संज्ञानात्मक विकास में पूरा वीडियो इसमें कुछ ऐसे शब्द जोड़े गए हैं जिसको आप हर बार, हाँ फ्रेंड्स, हर बार आप एग्जाम पर गलत करके आते हैं और वो क्वेश्चन अब आपके कभी गलत नहीं होंगे। आप पूरा वीडियो बिना स्किप किए ध्यान से देखिए। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ अपन जीन पियाजे की शुरुआत कर रहे हैं। तो आप इसी टा-, इस टाइप के टॉपिक की शुरुआत करने जा रहे हैं जो इस प्रकार है। तो फ्रेंड्स, ये है जीन पियाजे जी। ये जीन पियाजे, जीन पियाजे कहाँ के वैज्ञानिक हैं? तो ये स्विट्जरलैंड, हाँ फ्रेंड्स, ये स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिक थे। अब इनके बारे में अपन फैक्ट पढ़ने जा रहे हैं। ये फ्रेंड फैक्ट क्या है कि जीन पियाजे, जीन पियाजे कहाँ के निवासी थे फ्रेंड्स? तो जीन पियाजे जो निवासी थे स्विट्जरलैंड के। अब बच्चा एक नन्हा वैज्ञानिक है, अपने ज्ञान की रचना खुद करता है। फ्रेंड्स, जीन पियाजे जी ने कहा है कि बच्चा क्या होता है, एक नन्हा वैज्ञानिक होता है, अपने ज्ञान की रचना खुद करता है। अब बच्चा कैसे नन्हा वैज्ञानिक होता है? जैसे आप बच-, आप अपने बच्चे के साथ जा रहे हैं रास्ते पे, तो बच्चा बोलेगा, पापा ये पतंग क्यों उड़ती है, पापा ये पक्षी कहाँ जाते हैं, पापा ये पतंग कौन बनाता है। मतलब वो ऑटोमेटिकली इतने सारे क्वेश्चन पूछेगा कि आप मतलब उनका उत्तर देने के लिए मजबूर हो जाएंगे। मतलब वो ऑटोमेटिक जिज्ञासु प्रवृत्ति का होता है फ्रेंड्स। तो उसकी जिज्ञासु प्रवृत्ति के कारण जीन पियाजे जी ने कहा है कि बच्चा अपने आप से क्वेश्चन बनाता है, अपने आप से क्वेश्चन बनाता है तो उन क्वेश्चन के आंसर जानने की जिज्ञासा करता है, इसलिए बच्चा खुद में एक खोज करता है। ने खुद के तीन बच्चों पर प्रयोग किया था। हाँ फ्रेंड्स, जीन पियाजे जी ने किया था, खुद के उनके तीन बच्चे थे, उन्हीं पर उनने प्रयोग किया था। तो उसी के बारे में अपन अध्ययन करने जा रहे हैं। अब डायरेक्ट एग्जाम में जिस टाइप के क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स, उसी पॉइंट टू पॉइंट में कवर करने जा रहा हूँ, जो एग्जाम में आते हैं उन्हीं को। तो आप वीडियो ध्यान से देखिए। मूल प्रवृत्त्यात्मक, बच्चे में जो पहले विद्यमान हो सिखाना ना पड़े। हाँ फ्रेंड, बच्चे में जो पहले से विद्यमान होता है जिसको सिखाना ना पड़े, ये मूल प्रवृत्ति कहा जाता है। जैसे रोना, चीखना, चूसना। फ्रेंड्स ये बच्चे को जन्मजात होता है, मतलब जैसे बच्चा जन्म लेता है उसी के साथ इसकी शुरुआत होती है। तो बच्चे को ये बताना नहीं पड़ता है, मतलब ये समझाना नहीं पड़ता, ये एक प्रकृति के द्वारा दिया जाता है, जन्मजात रहता है, तो मूल प्रवृत्ति, मूल प्रवृत्त्यात्मक इसको कहा जाता है। अब फ्रेंड वस्तु स्थायित्व, फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार, हाँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखने को मिला है और आप मैक्सिमम से मैक्सिमम गलत करते हैं कि वस्तु स्थायित्व जीन पियाजे की किस अवस्था में आता है। तो यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि वस्तु स्थायित्व है क्या। तो वस्तु स्थायित्व वस्तु के, हाँ फ्रेंड ये थोड़ा सा मिस्टेक, वस्तु के ना देखने पर भी बच्चे को यह ज्ञान होता है कि वस्तु है। हाँ फ्रेंड वस्तु के ना देखने पर भी बच्चे को यह ज्ञान होता कि वस्तु है। अब जैसे एक एग्जाम्पल, आपके घर में बच्चा है और बच्चे की माँ है, तो जब बच्चे को भूख लगेगी, जब बच्चे को भूख लगेगी तो बच्चा रोएगा। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि अगर मैं रोऊंगा तो मम्मी यहीं कहीं होगी और आएगी, मतलब मम्मी कहीं है और वो निश्चित आएगी। तो वस्तु के ना देखने, मतलब मम्मी के ना देखने पर भी उसे विश्वास है कि मम्मी है, तो यही वस्तु स्थायित्व कहलाता है। अब अवलोमिता, अनुत्क्रमणशीलता और अपलटावीपन। अब फ्रेंड्स अवलोमिता क्या, क्या कहलाता है कि गिनती, अक्षर, लंबाई, चौड़ाई मूल स्वरूप पर वापस ना लौट पाना। फ्रेंड्स में क्या होता है कि जो पहले की अवस्था में जैसे अपन ने कोई शब्द दिया, जैसे यहाँ पे अपन ने टी बना दिया, अब टी बनाने के बाद बच्चे को बोला ये ऐसे टी बनाने के बाद ये यहाँ पे का वा, वा वजन का बना दिया, वा वजन के बाद अपन ने का कबूतर का बना दिया। अब बच्चे को बोले कि वा वजन कैसे बनेगा, तो बच्चा नहीं वापस पुरानी अवस्था में नहीं आ पाएगा, क्योंकि उसको ये ज्ञान नहीं है कि ये वा वजन कैसे बना। तो ये अविलोमिता अपलटाई, मतलब जब बच्चा आगे से लेकर के और आगे चला जाता है तो पीछे पुरानी अवस्था में वापस नहीं लौट पाता, तो इसको अविलोमिता कहते हैं। अपन चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट फ्रेंड्स आपके सामने संरक्षण का अभाव। हाँ फ्रेंड्स, संरक्षण का अभाव, मूल आकृति में थोड़ा सा परिवर्तन आने पर बच्चा पुरानी आकृति भूल जाता है। फ्रेंड्स क्या है, संरक्षण के अभाव में क्या होता है कि जैसे आपने ये लाइन खींच दी, इसको रेखा कहते हैं। हाँ फ्रेंड, इसको रेखा कहते हैं। अगर इसी को अपन ने ऐसे खींच दिया, जब ऐसे खींच दिया तो बच्चा बोलेगा इसको त्रिभुज कहते हैं। अब त्रिभुज तो कहते हैं, अब बच्चे को बोलेंगे रेखा कैसे बनती है, तो बच्चा पुरानी आकृति में नहीं जा पाएगा, मतलब पुरानी आकृति को भूल गया। उसको ये नहीं पता कि पुरानी आकृति कौन कहलाती है, मतलब पुरानी आकृति कौन थी, तो इसको संरक्षण का अभाव कहते हैं। और अगर बच्चा, हाँ फ्रेंड्स, अगर बच्चा पुरानी आकृति में वापस आ गया कि ये जैसे त्रिभुज बनाया था अपन ने, अब त्रिभुज बनाने के साथ क्या है कि अपन ने हटा दिया, ये रेखा है, तो इसी को संरक्षण कहा जाता है। अब जीववाद फ्रेंड्स, यहाँ से कई बार क्वेश्चन बने हैं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आने की प्रबल संभावना है, और जीन पियाजे से क्वेश्चन बने ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि हर एक एग्जाम में जीन पियाजे से क्वेश्चन बनते ही रहे हैं और बनेंगे। और आप मैक्सिमम, आप, आप में से मैक्सिमम लोग जीन पियाजे को अच्छे से नहीं पढ़ते और क्वेश्चन गलत करके आते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए, और लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों में शेयर कीजिए। तो जीववाद क्या है फ्रेंड्स, अपन जीववाद के बारे में पढ़ें। निर्जीव चीज़ों को जीवित समझना। बच्चा क्या होता है फ्रेंड्स, बच्चे को ये नहीं पता होता है कि निर्जीव चीज़ें हैं जीवित हैं। अब जैसे कोई खिलौना लाए मार्केट से, पिताजी एक खिलौना लाए, अब मार्केट से पिताजी खिलौना लाए, अब उसमें चाबी भरी होती है, आजकल आपने देखा होगा। अब चाबी भरी होती है तो बच्चे को दे दिए, अब बच्चा जब उसमें चाबी भर देगा, चाबी भरने के बाद क्या है कि जब चाबी लगाएगा उसका खिलौना चलेगा, तो बोलेगा वो भागो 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 मेरा खिलौना आ रहा है, मतलब उसको ये लगा कि मतलब मेरा ये इसमें जान है। और जैसे ही वो रुक जाएगा, जैसे ही वो रुक जाएगा वो बोलेगा खिलौने से कि चल और चल और चल। जब वो नहीं चलेगा, जब वो नहीं चलेगा वो तोड़ ताड़ के फेंक देगा। तो उसको ये नहीं पता होता कि मतलब खिलौने में जान होती है, मतलब वो खिलौने में भी जान समझता है, इसको जीववाद कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहाँ से, अब संक्रिया, हाँ फ्रेंड्स संक्रिया, संक्रिया क्या कहलाती है? मैंने फ्रेंड्स आपको बताया संक्रिया क्या कहलाती, किसी वस्तु को तोड़कर फिर से पहले जैसा बनाने की कोशिश। अब क्या है कि जैसे बच्चे के लिए खिलौना लाए थे, बच्चे ने खिलौना तोड़ दिया। अब जब बच्चे ने खिलौना तोड़ दिया तो फिर से वो जोड़ने की कोशिश करेगा कि ये कैसा बना था। अब बच्चे जब खिलौना जोड़ने की कोशिश करेगा तो इसी को संक्रिया कहा जाता है। अब इसके बाद आएगा स्कीमा। स्कीमा क्या कहलाता है फ्रेंड? स्कीमा को कई बार एग्जाम में पूछा गया कि डायरेक्टली स्कीमा किसका शब्द है। कई बार तो फ्रेंड्स इतना इजी क्वेश्चन बना दिया था कि स्कीमा शब्द किसने दिया, तो स्कीमा शब्द जीन पियाजे जी ने दिया है। हाँ फ्रेंड्स, स्कीमा शब्द जीन पियाजे ने। अगर इसी में फ्रेंड्स जेंडर स्कीमा, हाँ फ्रेंड्स जेंडर स्कीमा पूछ लिया जाएगा तो जेंडर स्कीमा सांड्रा वेम ने दिया, सांड्रा वेम ने दिया, जेंडर स्कीमा सांड्रा वेम ने दिया। और सांड्रा वेम अमेरिका के निवासी हैं।
ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। अब स्कीमा, बच्चा अपने दिमाग में व्यवस्थित ढंग से जानकारी रखता है, उसी को अब क्या होता है कि क्रम बाय क्रम, जैसे एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, इस टाइप से बच्चा व्यवस्थित क्रम से जानकारी रखेगा, उसको स्कीमा कहा जाता है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे बनेगा अपने सामने। अनुकूलन के दो प्रकार होते हैं। हाँ फ्रेंड, अनुकूलन के दो प्रकार होते हैं। समावेशन, समावेशन क्या कहलाता है? पुरानी जानकारी में बिना विरोध या बिना अंतर के नई जानकारी को जगह देना। अब फ्रेंड्स ये क्या कहलाता है, आपने देखा होगा कि जैसे समावेशन के बारे में बता रहा हूँ, जिसे आपने एक कार देखी, कार मतलब फोर व्हीलर कार देखी। अब जब आपने कार देखी तो आपके, आपने पापा से पूछा पापा ये क्या है, तो पापा ने बोला पाप ए, बच्चे बेटा ये कार है। अब उनने बोला बेटा ये कार है। अब कुछ दिन बाद आपने एक बस देखी, तो आप क्या चिल्लाने, मतलब बच्चा चिल्लाने लगा पापा पापा देखो वो कार गई, मतलब उसको ये लगा कि कार है। तो पापा ने कहा नहीं बेटा कार छोटी होती है, ये बस है। तो उसने उसको एक जानकारी तो ये कार की थी, दूसरी जानकारी बस की हो गई। मतलब उसको ये लगा कि कार छोटी होती है बस बड़ी होती है। मतलब उसने पुरानी जानकारी, पुरानी जानकारी उसके पास कार थी, नई जानकारी उसको बस की मिल गई। तो पुरानी जानकारी के साथ बिना किसी विरोध के उसने नई जानकारी को ऐड कर लिया, जोड़ लिया, इसको समावेशन कहा जाता है। अब समायोजन, हाँ फ्रेंड समायोजन क्या कहलाता है कि पुरानी जानकारी और नई जानकारी में अंतर करके नई जानकारी को पुरानी जानकारी के साथ जोड़ना। अब पुरानी जानकारी में नई जानकारी में अंतर करके नई जानकारी को जोड़ना। फ्रेंड्स इसमें क्या होता है कि जब दो बस, जैसे कोयल होती है, कोयल और कौवे में अंतर करके उनकी आवाज़ को पहचान करके नई जानकारी में जोड़ना ही समायोजन कहलाता है। इसके बाद क्या होता है फ्रेंड्स, संज्ञानात्मक विकास। हाँ फ्रेंड, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे जी ने दिया। इससे और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं वो मैं आपको सारे डिस्क्राइब करूंगा। संवेदी पेशीय, इंद्रिय जनित और इंद्रिय गामक अवस्था। फ्रेंड जीन पियाजे जी ने जो चार अवस्थाएं दी हैं उनके बारे में सभी को डिस्क्राइब करने जा रहा हूं, जो इस प्रकार हैं। तो फ्रेंड डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा, कई बार तो इतना इजी क्वेश्चन बना दिया जाता है फ्रेंड्स कि जीन पियाजे ने जो चार अवस्थाएं दी हैं कौन कौन सी हैं। तो जीन पियाजे ने चार अवस्थाएं जो दी हैं, एक संवेदी प्रेरक अवस्था, जो मैं आपको चारों अवस्थाएं बताने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि चार अवस्थाओं में से संवेदी पेशी अवस्था, इंद्रिय जनित गामक अवस्था कब से कब तक स्टार्ट होती है, तो जीरो से दो वर्ष के बीच में संवेदी पेशी अवस्था स्टार्ट होती है। अब मूल प्रवृत्त्यात्मक जो शब्द है।
फ्रेंड्स, मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार वाले शब्द। अब मूल प्रवृत्त्यात्मक क्या कहलाता है फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले बताया है अनुकरण। अनुकरण क्या है फ्रेंड्स की किसी चीज को देख करके बच्चा क्या होता है कि किसी चीज को देख करके उसी के माध्यम से अनुकरण करता है। तो जीन पियाजे ने किसी चीज को देख करके बच्चा ऑटोमेटिक सीखता है, तो इसको अनुकरण कहलाता है। इंद्रियों के सहारे सीखता है फ्रेंड्स, इंद्रियों के सहारे सीखना ही बच्चा अनुकरण के अंतर्गत आता है। वस्तु स्थायित्व, वस्तु स्थायित्व मैंने अभी आपको बताया है। तो फ्रेंड डायरेक्टली क्वेश्चन बनाएगा कि वस्तु स्थायित्व जीन पियाजे की किस अवस्था में आएगा। तो वस्तु स्थायित्व, इंद्रियों के सहारे सीखना और अनुकरण और मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार जीन पियाजे की संवेदी पेशी अवस्था और संवेदी गामक अवस्था के अंतर्गत आएगा। अब फ्रेंड्स क्या होता है कि MPTET, हाँ फ्रेंड्स MPTET में यहाँ से कई बार क्वेश्चन बने हैं। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बना था कि इसकी कितनी उप अवस्थाएं होती हैं, किसकी जीन पियाजे ने जो दी है संवेदी पेशी अवस्था, तो इसमें कितनी उप अवस्थाएं होती हैं। तो फ्रेंड्स इसमें छह उप अवस्थाएं होती हैं। इंद्रियजनित गामक अवस्था में छह उप अवस्थाएं होती हैं। अब छह उप अवस्थाएं कौन कौन सी होती हैं? पहले नंबर है सहज क्रियाओं की अवस्था, जन्म से तीस दिन तक होती है। दूसरी है प्रमुख वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, एक माह से चार माह तक रहती है। गौण वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था चार माह से आठ माह तक होती है। नेक्स्ट क्या है फ्रेंड्स? तो हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करने के साथ आप बेल बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि आपको इसी टाइप के टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और इसी टाइप के वीडियो हमेशा मिलते रहेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों में शेयर कीजिए। चौथी अवस्था क्या है फ्रेंड्स की गौण स्कीमेटा समन्वयन की अवस्था, आठ माह से बारह माह, आठ माह से बारह माह की अवस्था होती है गौण स्कीमेटा की समन्वयन की अवस्था। अब पांचवी होती है तृतीय वृत्ति अनुक्रियाओं की अवस्था, बारह माह से अठारह माह तक के बीच की। अब छठवीं कौन सी होती है? मानसिक सहयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था, अठारह माह से चौबीस माह के बीच। तो फ्रेंड्स इसमें क्वेश्चन किस टाइप का बनता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि इनमें से जीन पियाजे की कौन सी उपअवस्था नहीं है, तो आपको इन छह ऑप्शन को ही एक साथ करना है। फ्रेंड्स ये आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, किसी भी राइटर की बुक ऐसे इतना डीपली नहीं पढ़ाती, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए। मैंने एक ही वीडियो में समाहित किया है मैक्सिमम फैक्टर, जो इससे अगर आपने जीन पियाजे एक बार पढ़ लिया तो इससे बाहर क्वेश्चन जाने की कोई संभावना नहीं है।
अब पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहाँ से कहाँ तक होती है फ्रेंड? तो दो से सात वर्ष के बीच में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है। अब संरक्षण का अभाव, फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था संरक्षण का अभाव क्या कहलाता है कि बच्चा आकृतियों के माध्यम से पुरानी स्थिति में वापस नहीं आ पाता। जैसे ये रेखा है, रेखा के बाद अपन ने इसको त्रिभुज बना दिया। अब इसके बाद अपन बच्चे को बोलेंगे कि आप इसको रेखा कहाँ गई, तो बच्चा बोलेगा मुझे नहीं पता। इसको संरक्षण का अभाव कहते हैं। अब जीववाद, जीववाद में फ्रेंड्स आपको बताया कि निर्जीव वस्तुओं को, निर्जीव वस्तुओं को जीवित समझना ही जीववाद कहलाता है। बच्चे को ये जानकारी नहीं होती है कि खिलौना में जान है या नहीं है, तो इसको जीन पियाजे जी ने जीववाद कहा है। गिनती और वर्णमाला क्रम की शुरुआत होती है। हाँ फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि थोड़ा थोड़ा गिनती और वर्णमाला क्रम की शुरुआत हो जाती है। अब इसके बाद मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये सात से ग्यारह वर्ष के बीच में होती है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष के बीच में होती है। अब इसमें कौन से फ्रेंड्स आप शब्द आते हैं? विलोमिता। विलोमिता क्या होता है फ्रेंड्स? जैसे आपने यहाँ पर ये का ये वा वजन बनाया, वा वजन बनाने के बाद का कबूतर बना दिया। अब जब का कबूतर का बना दिया जाता फ्रेंड्स, अब बच्चे को बोला जाएगा कि वाह वजन बनाना है, तो बच्चा क्या है ये इसको हटा देगा और वाह वजन पर वापस आ जाएगा। मतलब पुरानी स्थिति में वापस लौटना ही विलोमीयता कहलाती है। इसको उत्क्रमणशीलता के, की भी कहा गया है। अब जैसे एक और एग्जांपल मैं आपको मैथ से बताने जा रहा हूँ। जैसे आठ प्लस सात बराबर पंद्रह, आठ और सात जोड़ोगे तो पंद्रह आएगा फ्रेंड। अब बच्चे को बोला जाएगा कि अब पंद्रह में से आठ घटा, मतलब सात कैसे आया? तो अब अगर ये सात कैसे आया बच्चे से पूछा जाएगा तो बच्चा ऑलरेडी बताएगा कि पंद्रह में से आठ घटाएंगे तो सात आ जाएगा। मतलब उसको इतनी बुद्धि आ गई है कि मतलब वो मतलब पुरानी स्थिति में वापस लौट करके नई स्थिति का निर्माण कर सके, तो इसको संरक्षण नहीं विलोमिता कहा जाता है। अब संरक्षण किसको कहा जाता है? जैसे अभी मैंने संरक्षण का अभाव बताया था, संरक्षण का अभाव क्या क्या बताया था? ये रेखा है। अब रेखा में क्या है कि अपन ने त्रिभुज बना दिया, त्रिभुज। अब त्रिभुज के माध्यम से बच्चा अपनी पुरानी स्थिति में वापस नहीं लौट पाता था। अब संरक्षण के अभाव में बच्चा अपनी पुरानी स्थिति में वापस लौट जाएगा। मतलब उसको बोला जाएगा रेखा कैसे आई, तो ये दोनों को हटा देगा। जैसे सबसे पहले ये हटाएगा और बोलेगा ये रेखा है, तो पुरानी स्थिति में वापस आ गया, ये संरक्षण कहलाता है। अब क्रम, बच्चा यहाँ पर आपने देखा होगा आरोही क्रम अवरोही क्रम को सजा लेगा, अवरोही क्रम और आरोही क्रम को सजा लेगा, तो ये क्रम के अंतर्गत आएगा। और वर्गीकरण करने की क्षमता, मतलब बच्चा इनको विस्तार करने के साथ वर्गीकरण भी कर देगा, तो ये वर्गीकरण की क्षमता के बारे में कहा गया है। अब गणित की श्रृंखला फ्रेंड्स, क्या होता है कि गणित की जो श्रृंखलाबद्ध पद्धति होती है, बच्चा मूर्त अवस्था में आ जाता है ग्यारह से सात से ग्यारह के बीच में, तो गणित का गणित की श्रृंखला के प्रति काफ़ी कुछ कर लेता है और उसको प्रॉब्लम नहीं जाती। अब इसके बाद आते हैं अपन अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि ग्यारह से पंद्रह वर्ष के बीच में होती है। तो ये क्या कहलाती है फ्रेंड्स? अमूर्त चिंतन। अमूर्त चिंतन, अमूर्त चिंतन क्या कहलाता है फ्रेंड्स कि बच्चा किसी भी चीज को अपने मानसिक चिंतन से सीखना, मानसिक चिंतन चिंतन के द्वारा सोचना ही अमूर्त चिंतन कहलाता है। तो ये जीन पियाजे की अमूर्त संक्रियात्मक अनौपचारिक अवस्था के अंतर्गत आएगा। अब इसके बाद तार्किक चिंतन, बच्चा इसमें तर्क करने लगता है कि ए ऐसा से ऐसा क्यों नहीं हो सकता, मतलब मैक्सिमम तर्क करेगा। तर्क करने के साथ तर्क करने के साथ वो उसका उत्तर भी निकाल देगा और आपको प्रूफ करके दिखा भी देगा, तो ये तार्किक चिंतन कहलाता है। अभिसारी चिंतन, अभिसारी चिंतन बच्चा इसमें खुद से निर्माण करके आपको आपके सामने पूरी चीज़ें बता देगा, तो ये अपसारी चिंतन कहलाता है। निष्कर्ष, बच्चा इसमें पूरी कहानी करने के बाद, जैसे कोई सिद्धांत है आपने दिया कि जीन पियाजे जी ने जैसे कोई सिद्धांत दे दिया उसको, तो वो सिद्ध करके लास्ट में आंसर तक पहुंच जाएगा, तो ये निष्कर्ष कहलाएगा, मतलब निष्कर्ष कहलाएगा, डायरेक्ट सूत्र का निर्माण कर देगा। हाँ फ्रेंड, डायरेक्ट सूत्र का निर्माण कर देगा तो ये निष्कर्ष तक पहुंच जाएगा। तो यही जीन पियाजे का वीडियो समाप्त होता है। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों में शेयर कीजिए। जब तक मिलते हैं इससे भी इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ। Okay, take care, bye bye.